बश्टाचार और नौजवानों के भविश इन दों मुद्दों पर किसी प्रकार का कोई समझाता कोई करे या मैं समझाता करूं यह सम्भव नहीं है अभी एक दो दिन पहले मेरी बात दिल्ली में हुई थी कॉंग्रिस का जो शीश नेतित्व है अध्यक जी है पाकिस अगलोग है जो मांगे मैं रखी थी उसका पूरा संग्यान पार्टी को भी है दिल्ली में परसुई मैंने बात की है और मैंने कहा था जब मैं पन्दा तारी दोमेन में है तो उन पर एक प्रभावी जांच होनी चाहिए और जहां तक राजिस्तान पब्लिक सर्विस कमिशन है महाँ पर काफी पद खाली पड़े हैं और कुछ नियुक्ति ऐसी हैं जो मैं समझता हूं बहतर हो सकती है इसलिए उसका मूल चुक उसमें परिवरतन लान उसकी पंक्शिनिंग में उनकी नियुक्तियों में माबदन पैहों और जो हमारे लाखों लाख बच्चे जो बड़ी मुश्किल से शेरों में जाकर मकान और कमरे किराये पे लेते हैं कोचिंग और ट्यूशन में पैसा खर्च करते हैं साल दो साल मैनत करते हैं उसके बाद अगर उनके साथ धोका हो रहता है तो उन लोगों के पाद कुछ लोग ओवरेज हो जाते हैं कुछ के घर परिवार्वानों को आर्थिक बहुत दिक्कते आती हैं तो उन लोगों की आर्थिक मदद हम लोग करें ना समझता हूं ये मैंने मुटा उठाया था और मैं समझता ह इस मुद्धे पर कारवाई सरकार करेगी जैसा मैंने कहा परसों मेरे इन बातों को दिल्ली में सब इन बातों को जानते हैं और मैं दोबारा कहना चाहता हूं कि जो मैंने पिशूज उठाए थे खासकर करप्शन के शूज जो ब्यापक बश्टाचार यहां लूट मची थी भ इस बातों कहा था कि सरकार इसको जल्द कारवाई करेगी बात सब जानते हैं तो मैं इंजार करना हूं कि परसों मने दिल्ली में बात की थी और कारवाई करने का जो दाइत है वो कह चुके राजशरकार को करना है तो देखिए तो कल क्या होता है